Asslamualeikum। आज हम आपके साथ में veg cutlets की रेसिपी शेयर करेंगे जो बनने में एकदम आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। veg cutlets बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर पाँच छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिनको हमने बॉईल करके रख रख लिया था। अब ये ठंडे हो चुके हैं तो इस तरह से हम इसे मैश कर लेंगे। एकदम बारीक मैश करना है। वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए ये एकदम हमने बारीक मैश कर लिए हैं। अब हमने कुछ चीज़ें लिए हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। ये हमने रोस्टेड ब्रेड क्रम्स लिए हैं। ऐसे ही हमने ब्रेड को ड्राई रोस्ट कर लिया था और बाद में हमने इसके क्रम्स बना लिए हैं। ये आधा कप हमने मैदा लिया है, जिसका हमने फाइन सा घोल बना लिया है। एक हमने यहाँ पर शिमला मिर्च ली है, ये बीट रूट लिया है यानी कि चुकंदर, ये भी हमने हाफ लिया है। एक प्याज ली है जिसे इन सब चीज़ों को हमने फाइन कट किया है। मटर लिए हैं, मटर को भी हमने अच्छे से बॉईल कर लिया था। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून ही यहाँ पर हमने धनिया पाउडर लिया है, नमक लिया है, अदरक, आमचूर पाउडर, हरी मिर्च और हरा धनिया। चलिए शुरू करते हैं। पैन को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। अब सबसे पहले इसमें हम अदरक ऐड करेंगे। अदरक आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम थोड़ा ज़्यादा पसंद करते हैं तो हमने थोड़ा ज़्यादा लिया है। इसी के साथ हम यहाँ पर हरी मिर्च, दो हरी मिर्च ली हैं जिसे हमने फाइन कट किया है, ये भी इसमें हमने मिला दी है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। एक प्याज ली थी जिसे हमने फाइन कट किया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। तो मटर भी हमने बॉईल करके रखे थे, वो भी इसमें ऐड कर दिए हैं। ये इसमें हमने चुकंदर भी ऐड कर दी है, इससे इसका टेस्ट और कलर बहुत ही खूबसूरत होगा। शिमला मिर्च इसे हमें हाई हीट पर ही कुक करना है, क्योंकि जो हमने सब्ज़ियाँ इसमें ऐड की हैं उन, उन्हें हमें क्रंची ही रखना है। सब्ज़ियाँ जो हैं आप veggies आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये आलू भी इसमें हम ऐड कर देंगे। अब सभी पाउडर मसाले भी इसमें ऐड कर देंगे। चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर और नमक। नमक और मिर्च आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपने कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप नमक और मिर्च को कम ज़्यादा पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें जो हमने बीट रूट ऐड किया है उससे इसमें बहुत ही खूबसूरत कलर भी आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा। इस तरह से हाई हीट पर इसे अच्छे से हम कुक कर लेंगे। तो देखिए हरा धनिया भी इसमें हमने मिला दिया है। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो देखिए ये हो चुका है, अब हम इसे ठंडा करेंगे। तो देखिए हमारा जो मिक्सचर है ये अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। अब इसके हम किसी भी शेप में जिसमें आप चाहें तो किसी भी शेप में आप इसके कटलेट्स बना सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरह से एक ड्रॉप की शेप दी है। आप कोई भी शेप में आप इसे बना सकते हैं। इसी तरह से सारे बना लेंगे। बहुत ही आसान सी झटपट से बनने वाली रेसिपी है। आपके यहाँ कोई मेहमान आए या आप अपने बच्चों को बनाकर देना चाहें तो बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बस इस तरह से सारे बनाएंगे।
अब तो चलिए जो हमने हाफ़ कप मैदा लिया था उसका एक फ़ाइन सा घोल तैयार करते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इस तरह से मिक्स करेंगे। बस इस तरह से एक फ़ाइन सा पेस्ट तैयार कर लेना है। ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। बस एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी में हम इसे तैयार करेंगे। बस ये हो चुका है। अब हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से एक एक लेते जाएंगे और इसमें डिप करेंगे। फिर जो एक्स्ट्रा होगा वो निकाल देंगे और फिर ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छे से कोट कर देंगे। बहुत ही क्रंची बनकर तैयार होंगे, आप देखिएगा। इस तरह से अच्छे से चारों तरफ से इसे कोट कर देंगे। बस इसी तरह से हम सब कर लेंगे। एक तरफ हमने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल भी अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। अच्छे तेज़ गरम तेल में हम इनको फ्राई करेंगे। बस इस तरह से धीरे धीरे इसमें ऐड करेंगे और एक साथ टच नहीं करेंगे। अब इसे थोड़ा सा हम टर्न करेंगे और दोनों साइड से एक खूबसूरत सा कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से इसी तरह से चेंज करेंगे और फ्राई करेंगे। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत सा कलर आने लगा है।
बस आप लोग ख्याल रखिएगा कि तेल का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा हाई होना चाहिए। तो देखिए ये हो चुके हैं, दोनों साइड से बहुत अच्छी तरह से ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें इस तरह से निकाल लेंगे और सारे कटलेट्स इसी तरह से हमें फ्राई कर लेने हैं। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार से ब्यूटीफुल कटलेट्स बनकर तैयार हुए हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।